उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ लोकसभा सीट पर उपचुनाव प्रस्तावित हैं। आजमगढ़ से कभी सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav सांसद थे, लेकिन उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस में उन्होंने करहल की विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा और जीता। इसके बाद उनके सामने दो रास्ते थे, या तो वो आजमगढ़ से लोकसभा सीट रिटेन करें या करहल से विधानसभा सीट। Akhilesh ने विधानसभा में रहने का विकल्प चुना और इसके बाद आजमगढ़ की लोकसभा सीट खाली हो गई है। आजमगढ़ की लोकसभा सीट और उपचुनाव का जब भी साथ में जिक्र आता है तो उन्नीस सौ अठहत्तर का वाकया याद आता है। इमरजेंसी के बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में हुए आम चुनाव में कांग्रेस केंद्रीय सत्ता से बेदखल कर दी गई थी। यूपी में तो कांग्रेस के खिलाफ जन आक्रोश का आलम यह था कि राज्य की पिचासी सीटों पर, तब उत्तराखंड अलग राज्य नहीं बना था, इन पिचासी सीटों में से एक भी सीट कांग्रेस जीत नहीं पाई थी। आजमगढ़ लोकसभा सीट पर जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में राम नरेश यादव ने कांग्रेस के चंद्रजीत यादव को हरा दिया था। लोकसभा चुनाव के बाद जब यूपी विधानसभा चुनाव हुए तो उसमें भी जनता पार्टी को बहुमत मिला। नतीजतन राम नरेश यादव राज्य के मुख्यमंत्री बने। मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्हें लोकसभा की सदस्यता से इस्तीफा देना पड़ा और इस वजह से आजमगढ़ की लोकसभा सीट खाली हो गई और यहां पर उपचुनाव का फैसला हुआ। उन्नीस सौ सतहत्तर में मिली हार से बुरी तरह पस्त कांग्रेस ने पहले तो इस उपचुनाव से अपने को अलग करने का पूरा फैसला कर लिया। पार्टी की तरफ से कहा गया कि उपचुनाव लड़ने की बजाय उसकी प्राथमिकता संगठन को मजबूत करना और जमीनी स्तर पर कार्यकर्ताओं के जरिए जनविश्वास को बहाल करना है। लेकिन कुछ समय में ही उसका ये फैसला बदल गया। न जाने Indira Gandhi को क्या सूझी, उन्होंने उपचुनाव में पार्टी की तरफ से उम्मीदवार उतारने का ऐलान कर दिया और यहां से उम्मीदवार घोषित किया गया mohsina kidwai को, जो यूपी के बाराबंकी जिले की रहने वाली थीं। नामांकन प्रक्रिया पूरी होने के बाद जब चुनावी अभियान शुरू हुआ तो शुरुआती कुछ दिन तो कांग्रेस के लिए बहुत बड़ा स्पेस बनता नहीं दिखा, लेकिन chaudhary charan singh थे जो Indira Gandhi को किसी भी सूरत में बर्दाश्त करने के मूड में नहीं थे। जानकार बताते हैं कि सरकारी मशीनरी के लिए चरण सिंह के जो ऑफ the record निर्देश थे वो ये थे कि Indira Gandhi के लिए इतनी मुश्किल पैदा कर दी जाए कि उनके लिए आजमगढ़ में प्रचार की कोई गुंजाइश न बचे। जब केंद्रीय गृह मंत्री का ऐसा इशारा हो तो फिर कौन अफसर उन्हें खुश करने की रेस में पीछे रहना चाहेगा। फिर दौर शुरू हुआ सरकारी मशीनरी के हठ का। Indira Gandhi की सभा के लिए जहां भी अनुमति मांगी गई, प्रशासन उसे खारिज करता रहा। रहने के लिए गेस्ट हाउस मांगा गया तो इस दरखास्त को भी खारिज कर दिया गया। यहीं से Indira Gandhi के लिए आजमगढ़ में सकारात्मक माहौल बनने लगा। Indira Gandhi ठहरी Indira Gandhi, उन्हें इसे भुला लेने में कामयाबी का रास्ता दिखा। उन्हें जब गेस्ट हाउस में ठहरने की इजाज़त नहीं मिली तो वो मंदिर में रहने पहुंच गईं। फिर क्या था, आजमगढ़ में Indira Gandhi की ही चर्चा शुरू हो गई। इसके साथ ही जनता पार्टी की जो हवा लोकसभा चुनाव के समय बनी थी, लोगों के मन में कांग्रेस के प्रति जो नाराजगी थी वो कम होने लगी।
इंदिरा ने अपनी आखिरी मीटिंग में काफी भावनात्मक भाषण दिया। उन्होंने कहा था, मेरा मकसद चुनाव जीतना नहीं है, मैं तो सिर्फ इतना चाहती हूं कि मुझे लेकर, कांग्रेस को लेकर आम लोगों के मन में जो भी नाराजगी है वो खत्म होनी चाहिए। जब उपचुनाव का नतीजा आया तो वो चौंकाने वाला था। mohsina kidwai ने राम बचन यादव को हरा दिया और इसी जीत ने अगले चुनाव में Indira Gandhi की वापसी की इबारत लिख दी। N B T online के लिए नदीम की रिपोर्ट।